परिचय। बच्चों, पिछली कक्षा परीक्षा में कितनों को 30 में से 10 अंक प्राप्त हुए थे? वो जरा खड़े हो जाएँ। कितनों को 10 से 20 के बीच में अंक प्राप्त हुए थे? और कितनों को 20 से 30 के बीच में अंक प्राप्त हुए थे? ठीक है, अब क्या कोई बता सकता है कि हम इन सभी आंकड़ों को किस प्रकार निरूपित कर सकते हैं? सर, हम इन्हें सांख्यिकी का प्रयोग करके निरूपित कर सकते हैं। बिल्कुल सही राहुल। सांख्यिकी आंकड़ों के संग्रह, विश्लेषण और प्रस्तुतिकरण का विज्ञान है। आइए इसके बारे में और सीखें। इस पाठ में आप संग्रहित आंकड़ों का विश्लेषण और निर्वचन करना सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। वर्गीकृत और अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना। कल्पित माध्य विधि से वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना। पग विचलन विधि से वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना। वर्गीकृत और अवर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करना। वर्गीकृत और अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना। संचयी बारंबारता बंटन का विश्लेषण करना। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य। आंकड़ों का अर्थ है संख्यात्मक रूपों या तथ्यों के समुच्चय के रूप में प्राप्त सूचनाएँ। माध्य। यह संख्याओं का औसत होती है। यदि x1, x2 इत्यादि xn तक प्रेक्षण हैं जिनकी f1, f2 इत्यादि fn तक बारंबारता है तो आंकड़ों का माध्य x बार निम्न होगा। हम इसे x बार बराबर f i और xi के गुणनफलों के योग जहाँ i बराबर एक से n तक बटे fi का योग जहाँ i बराबर एक से n तक है, उसके रूप में लिख सकते हैं। यदि वर्ग अंतराल दिए हों तो हम वर्ग चिन्ह को निम्न प्रकार ज्ञात कर सकते हैं।
वर्ग चिन्ह बराबर ऊपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो। प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए हम दिए गए सूत्र में वर्ग चिन्ह एक्स आई का प्रयोग करते हैं। उदाहरण, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का माध्य ज्ञात कीजिए। हल, दिए गए आंकड़े एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस हैं। प्रेक्षणों का योग पचपन के बराबर होगा। कुल प्रेक्षण हैं दस। माध्य बराबर होगा। कुल प्रेक्षणों का योग यानी ये पाँच दशमलव पाँच होगा। उदाहरण, दिए गए आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। हल, सबसे पहले हम सूत्र के प्रयोग से प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्ह ज्ञात करेंगे। वर्ग चिन्ह बराबर ऊपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटे दो। पहले स्तंभ में हमने वर्ग अंतराल लिखा है और दूसरे स्तंभ में हमने संगत वर्ग अंतराल की बारंबारता लिखी है। बारंबारताओं का योग 31 है। फिर हम प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्ह लिखते हैं और उन्हें xi से व्यक्त करते हैं तथा इसके बाद fi और xi का गुणनफल ज्ञात करते हैं। अंततः हम सूत्र का प्रयोग करके माध्य ज्ञात करते हैं। X बार बराबर fi और xi के गुणनफल का योग बटा fi का योग, जो बराबर होगा एक हजार पिचानवे बटे इकतीस के, जो हल करने पर 35 प्राप्त होगा।
माध्य ज्ञात करने की इस विधि को प्रत्यक्ष विधि कहा जाता है। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य। कल्पित माध्य विधि। कई बार और का गुणनफल इतना बड़ा हो जाता है कि परंपरागत विधि बहुत समय लेने वाली हो जाती है। लंबी गणनाओं से मुक्ति पाने के लिए हम कल्पित माध्य विधि का चयन करते हैं। कल्पित माध्य विधि से माध्य निकालने का सूत्र है, कल्पित माध्य जमा एफ़ आई और एक्स आई के गुणनफल का योग बटा एफ़ आई का योग, जहाँ ए कल्पित माध्य है। हम xi के मान से माध्य की कल्पना करते हैं। Di बराबर xi घटा a। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य। पग विचलन विधि। गणनाओं से बचने के लिए हम एक अन्य विधि का प्रयोग करते हैं, जिसे पग विचलन विधि कहते हैं। पग विचलन विधि से माध्य ज्ञात करने का सूत्र है, कल्पित माध्य जमा h गुणन fi और ui के गुणनफल का योग बटा fi का योग, जहाँ a कल्पित माध्य है। हम xi के मान से माध्य की कल्पना करते हैं। H वर्गमाप है। Ui बराबर xi घटा a बटा h। उदाहरण, कल्पित माध्य विधि और पग विचलन विधि से दिए गए आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। हल। सबसे पहले हम निम्न सूत्र के प्रयोग से प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्ह ज्ञात करेंगे। वर्ग चिन्ह बराबर ऊपरी वर्ग सीमा जमा निचली वर्ग सीमा बटा दो। मान लीजिए कल्पित माध्य a बराबर 25, h बराबर 10। पहले स्तंभ में हमने वर्ग अंतराल लिखा है और दूसरे स्तंभ में हमने संगत वर्ग अंतराल की बारंबारता लिखी है। बारंबारताओं का योग 41 है। फिर हमने प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्ह लिखा और उसे xi से व्यक्त किया।
चौथे स्तंभ में हमने कल्पित माध्य से विचलन डी प्राप्त किया। पाँचवें स्तंभ में हमने कल्पित माध्य बटा वर्ग माप से विचलन यू ज्ञात किया। छठवें स्तंभ में हम एफ़ और डी का गुणनफल ज्ञात करते हैं। उनका योग घटा चालीस है। सातवें स्तंभ में हम एफ़ और यू का गुणनफल ज्ञात करते हैं और उनका योग घटा चार है। इसके बाद हम कल्पित माध्य विधि के निम्न सूत्र से कल्पित माध्य ज्ञात करते हैं। कल्पित माध्य जमा एफ़ आई और एक्स आई के गुणनफल का योग बटा एफ़ आई का योग बराबर 25 जमा घटा 40 बटा इकतालीस, पच्चीस घटा शून्य दशमलव नौ आठ और चौबीस दशमलव शून्य दो है। इसके पश्चात हम पग विचलन विधि के निम्न सूत्र की सहायता से माध्य ज्ञात करते हैं। कल्पित माध्य जमा h गुणन fi और ui के गुणनफल का योग बटा fi का योग। मान रखकर गणना करने पर हमें चौबीस दशमलव शून्य दो प्राप्त होगा। वर्गीकृत आंकड़ों का बहुलक। बहुलक वह संख्या है जो सबसे अधिक बार आती है। वर्गीकृत आंकड़ों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ज्ञात किया जा सकता है। L जमा एफ़ एक घटा एफ़ शून्य बटे दो एफ़ एक घटा एफ़ शून्य घटा एफ़ दो गुणा एच, जहाँ एल बहुलक वर्ग की निम्न यानी निचली सीमा है।
H वर्ग अंतराल की माप ये मानते हुए कि सभी अंतराल बराबर मापों के हैं। F1 बहुलक वर्ग की बारंबारता है। F0 बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता है तथा F2 बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाले वर्ग की बारंबारता है। उदाहरण, दिए गए आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। हल, यहाँ वर्ग अंतराल में अधिकतम संख्या 9 है और इस बारंबारता का संगत वर्ग 30 से 40 है, अतः बहुलक वर्ग 30 से 40 का वर्ग है। अब बहुलक वर्ग बराबर 30 से 40, बहुलक वर्ग की निम्न सीमा L बराबर 30, वर्ग माप H बराबर 10 है। बहुलक वर्ग की बारंबारता F1 बराबर 9 है। बहुलक वर्ग से ठीक पहले वर्ग की बारंबारता F0 बराबर 8 है। बहुलक वर्ग के ठीक बाद में आने वाले वर्ग की बारंबारता F2 बराबर 4 है। अब नीचे दिए गए सूत्र में सभी मानों को रखकर तथा गणना करने पर हमें इकतीस दशमलव छह सात बहुलक प्राप्त होता है। संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता दो प्रकार की होती है। एक, कम प्रकार का संचयी बारंबारता बंटन और दो, अधिक प्रकार का संचयी प्रकार का बारंबारता बंटन। आइए इसे एक उदाहरण से समझें। वर्गीकृत आंकड़े इस प्रकार हैं। शून्य से दस के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या दो है। दस से बीस के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या बारह है। बीस से तीस के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या बाईस है। तीस से चालीस के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या आठ है। चालीस से पचास के बीच अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या छह है।
आइए उपरोक्त आंकड़ों के लिए कम प्रकार का संचयी बारंबारता सारणी का निर्माण करें। यहाँ दो छात्रों ने शून्य से दस के बीच अंक प्राप्त किए हैं। इसका अर्थ है कि दो छात्रों ने दस से कम अंक प्राप्त किए हैं। बारह छात्रों ने दस से बीस के बीच अंक प्राप्त किए हैं। अतः चौदह छात्रों ने बीस से कम अंक प्राप्त किए हैं। इसी प्रकार आगे परिकलन करते रहने पर हमें निम्न संचयी बारंबारता सारणी प्राप्त होती है। दस से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या दो है। बीस से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या दो जमा बारह बराबर चौदह है। तीस से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या चौदह जमा बाईस बराबर छत्तीस है। चालीस से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या छत्तीस जमा आठ बराबर चवालीस है। पचास से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या चवालीस जमा छह बराबर पचास है। उपरोक्त सारणी को कम प्रकार का संचयी बारंबारता सारणी कहते हैं। आइए अधिक प्रकार की बारंबारता सारणी का निर्माण करें। आइए उपरोक्त आंकड़ों के लिए अधिक प्रकार की संचयी बारंबारता परिकलन सारणी निर्माण विधि ज्ञात करें। इसमें शून्य या उससे अधिक अंक प्राप्त छात्रों की संख्या, इसका अर्थ है कि 50 छात्रों को शून्य या उससे अधिक अंक प्राप्त हुए हैं, क्योंकि दो छात्रों को 10 से कम अंक प्राप्त हुए हैं, इसलिए 48 छात्रों को 10 या उससे अधिक अंक प्राप्त हुए हैं। इसी प्रकार आगे बढ़ते रहने पर 48 घटा 12 बराबर 36 छात्रों ने 20 या उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं। इस प्रकार हम अधिक प्रकार बारंबारता बंटन सारणी प्राप्त करते हैं। शून्य से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 50 है। 10 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 50 घटा दो बराबर 48 है। 20 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 48 घटा 12 बराबर 36 है। 30 से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या 36 घटा 22 बराबर 14 है।
चालीस से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या चौदह घटा आठ बराबर छह है। उपरोक्त सारणी को अधिक प्रकार का बारंबारता सारणी कहते हैं। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक। माध्यक बीच की संख्या होती है। अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक। मान लीजिए प्रेक्षणों की संख्या n है। पहले आंकड़ों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लीजिए। अब यदि n विषम है तो n जमा एक बटा दोवां प्रेक्षण माध्यक होगा। यदि n सम है तो n बटा दोवें तथा n जमा एक बटा दोवें प्रेक्षणों का औसत माध्यक होगा। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक। पहले हम माध्यक वर्ग ज्ञात करते हैं। इसके लिए सभी वर्गों और n बटा दो की संचयी बारंबारता ज्ञात करेंगे। अब हम उस वर्ग को निर्धारित करते हैं जिसकी संचयी बारंबारता n बटा दो की बारंबारता से अधिक समीप हो। इसे माध्यक वर्ग कहते हैं। माध्यक के परिकलन के लिए निम्न सूत्र का प्रयोग करते हैं। L जमा n बटे दो घटा सी एफ़ जो कि f से विभाजित है और h से गुणन होता है, जहाँ L माध्यक वर्ग की निम्न सीमा है। N प्रेक्षणों की संख्या है। CF माध्यक वर्ग के पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता है। F माध्यक वर्ग की बारंबारता है। H वर्ग माप यानी सभी अंतराल बराबर माप के हैं। माध्य, माध्यक और बहुलक का अंतर संबंध इस प्रकार है। तीन माध्यक बराबर बहुलक जमा दो माध्य। उदाहरण, मान पाँच, दस, सात, सोलह, बारह, बीस का माध्यक ज्ञात कीजिए। हल, आंकड़ों को आरोही क्रम पाँच, सात, दस, बारह, सोलह, बीस में व्यवस्थित करें।
प्रेक्षणों की संख्या छह यानी सम है। अतः n बटा दोवें तथा n जमा एक बटा दोवें प्रेक्षणों का औसत माध्यक होगा। N बटा दोवां प्रेक्षण, छह बटा दो यानी तीसरा प्रेक्षण बराबर दस, n बटा दो जमा एकवां प्रेक्षण, छह बटा दो जमा एक यानी चौथा प्रेक्षण बराबर बारह। माध्यक बराबर तीसरा प्रेक्षण जमा चौथा प्रेक्षण बटा दो बराबर दस जमा बारह बटा दो, जो कि ग्यारह प्राप्त होगा। उदाहरण, दिए गए आंकड़ों का माध्यक ज्ञात कीजिए। हल, सबसे पहले हम मजदूरों की मजदूरी और संख्या लिखेंगे। मजदूरों की कुल संख्या सौ है। यहाँ प्रेक्षणों की संख्या सौ है। यह सम संख्या है, इसलिए माध्यक प्रेक्षण के n बटा दोवें और n बटा दो जमा एकवें पद का औसत होगा। यह सौ बटा दो और सौ बटा दो जमा एक का औसत है। यह पचासवें और इक्यावनवें प्रेक्षण का औसत है। इन प्रेक्षणों को प्राप्त करने के लिए आंकड़ों को निम्न प्रकार व्यवस्थित करें। इसमें हमने उन मजदूरों की कुल संख्या लिखी है जो अड़तीस सौ, इकतालीस सौ, चवालीस सौ, उनचास सौ, बावन सौ, पचपन सौ और छह हज़ार तक वेतन प्राप्त करते हैं। उपरोक्त प्रकार से व्यवस्थित की गई बारंबारता को संचयी बारंबारता कहते हैं। दर्शाई गई सारणी में शीघ्रता से संचयी बारंबारता का परिकलन करना बताया गया है। अतः पचासवां प्रेक्षण चवालीस सौ है और इक्यावनवां प्रेक्षण उनचास सौ है। माध्यक बराबर चवालीस सौ जमा उनचास सौ बटा दो। माध्यक बराबर तिरानवे सौ बटा दो। माध्यक बराबर चार हज़ार छह सौ पचास। इसका अर्थ है कि 50 प्रतिशत मजदूर 4650 रुपए से कम मजदूरी प्राप्त करते हैं और बाकी 50 प्रतिशत मजदूर 4650 रुपए से अधिक मजदूरी प्राप्त करते हैं।
उदाहरण, दिए गए आंकड़ों का माध्यक ज्ञात कीजिए। हल, प्रथम स्तंभ में दी गई मजदूरी लिखिए। दूसरे स्तंभ में हम दी गई बारंबारता लिखेंगे। बारंबारता का योग 31 है। तीसरे स्तंभ में हम प्रत्येक मजदूरी के लिए वर्तमान बारंबारता में उसके पहले की बारंबारता का योग कर संचयी बारंबारता ज्ञात करते हैं। इसके बाद हम माध्यक ज्ञात करते हैं। माध्यक बराबर इकतीस जमा एक बटा दोवां यानी सोलवां प्रेक्षण बराबर इक्यानवे रुपए। यहाँ बारहवें से तेईसवें तक सभी प्रेक्षण रुपए इक्यानवे हैं, अतः प्रेक्षण सोलह इक्यानवे रुपए है। उदाहरण, निम्नलिखित वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक ज्ञात कीजिए। हल, पहले स्तंभ में हमने दिए गए आंकड़े लिखे हैं। दूसरे स्तंभ में हमने दी गई बारंबारता लिखी है। तीसरे स्तंभ में हमने संचयी बारंबारता लिखी है। इसके पश्चात यहाँ n बटा दो बराबर पचास बटा दो बराबर पच्चीस, अतः बीस से तीस माध्यक वर्ग है। अब L बराबर बीस, H बराबर दस, CF बराबर चौदह और F बराबर बाईस है। और फिर हम नीचे दिए गए सूत्र के अनुप्रयोग से माध्यक ज्ञात करते हैं। L जमा N बटे दो घटा CF, जिसका F से विभाजन और H से गुणन होता है। सभी मानों को उपरोक्त सूत्र में रखकर गणना करने पर हमें माध्यक 25 प्राप्त होता है। इसका अर्थ है कि 50 प्रतिशत छात्रों को 25 से कम अंक प्राप्त हुए हैं और 50 प्रतिशत छात्रों को 25 से अधिक अंक प्राप्त हुए हैं।
संचयी बारंबारता बंटन का आलेखीय निरूपण। इसमें हम क्षैतिज अक्ष पर वर्ग अंतराल की ऊपरी सीमाएँ अंकित करते हैं और ऊर्ध्वाधर अक्ष पर उसकी संगत संचयी बारंबारताएँ अंकित करते हैं। प्राप्त वक्र कम प्रकार की एक संचयी बारंबारता वक्र या तोरण कहलाती है। यदि हम x अक्ष पर वर्ग अंतराल की निचली सीमाएँ अंकित करते हैं और ऊर्ध्वाधर अक्ष पर उसकी संगत संचयी बारंबारताएँ अंकित करते हैं तो प्राप्त वक्र अधिक प्रकार की एक संचयी बारंबारता वक्र या तोरण कहलाती है। टिप्पणी। हम समान अक्ष पर दोनों आलेखों और उनके प्रतिच्छेद बिंदु द्वारा माध्यक ज्ञात कर सकते हैं। हम प्रतिच्छेद बिंदु से x अक्ष पर लंब डालते हैं और x अक्ष के जिस बिंदु पर यह लंब गिरता है, वही बिंदु माध्यक होता है। उदाहरण, दिए गए आंकड़ों का माध्यक ज्ञात कीजिए। ज्ञात कीजिए कि कितने छात्रों ने पहेली को 12 सेकंड से कम समय में और 18 सेकंड से अधिक समय में हल कर दिया। और कितने समय तक 28 छात्रों ने पहेली को हल कर लिया था। हल x बराबर 12 के लिए संचयी बारंबारता वक्र को प्रतिच्छेदित करती एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचिए। अब संचयी बारंबारता अक्ष पर मिलने वाली एक रेखा खींचिए। प्राप्त मान 15 है। 15 छात्रों ने पहेली को 12 सेकंड से कम समय में हल कर लिया। X बराबर 18 पर रेखा हमें 26 मान प्रदान करती है। इसका अर्थ है कि 32 घटा 26 बराबर 6 छात्रों ने पहेली को हल करने के लिए 18 सेकंड से अधिक समय लिया। संचयी बारंबारता के मान 28 से वक्र को प्रतिच्छेद करती रेखा खींचिए। अब x अक्ष से मिलाने के लिए बिंदु x बराबर 20 पर एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचिए। यही वो समय है जिसमें 28 छात्रों ने पहेली को हल किया था। अतः 28 छात्रों ने 20 सेकंड से कम समय में पहेली को हल किया था।
क्या आप जानते हैं? सामान्यतः सांख्यिकी को गणित की एक शाखा मानने के बजाय एक भिन्न गणितीय विज्ञान माना जाता है। सांख्यिकी से संबंधित आरंभिक लेखन नौवीं शताब्दी की पुस्तक manuscript on deciphering cryptographic messages में पाया जाता है। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। आंकड़ों का माध्य x बार निम्न है। कल्पित माध्य विधि से माध्य निकालने का सूत्र निम्न है। पग विचलन विधि से माध्य ज्ञात करने का सूत्र निम्न है। वर्गीकृत आंकड़ों में बहुलक का मान निम्न सूत्र से ज्ञात किया जा सकता है। वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यक निम्न प्रकार है। माध्य, माध्यक और बहुलक का अंतर संबंध निम्न प्रकार है। तीन माध्यक बराबर बहुलक जमा दो माध्य।